और भग्गानुपसना का मतलब है टूटने की Vipassana करना, भग्गानुपसना। और इसी भग से, इसी भंग से जो लोग तोड़ते हैं उनको भंगी बोलते हैं, और जो महिलाएं तोड़ती हैं उनको भंगर, भग्गन बोलते हैं या भंगन बोलते हैं।
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Buddha जी के नाम के आगे भगवान बुद्ध कहना उचित है कि तथागत बुद्ध कहना उचित है? सर ये हमको सर कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा।
देखो, यहाँ वैसे तो बहुत बार बताया है, वीडियो भी बनाई है, और इसको बार बार और हजार बार बताएंगे, लाख बार बताएंगे, और आप सब भी इसको सीख लो और इसको लाखों बार और करोड़ों बार बताना पड़ेगा, क्योंकि जिस शब्द को अरबों बार कोई कान में डाल चुका है, अरबों बार बोला जाता है, और ऐसा मुहावरा बना हुआ है कि हमारी जो माताएं बहनें हैं वो हा-, माथे पर हाथ रख के बोलती हैं, अरे भगवान क्या हो गया, हे भगवान क्या हो गया। तो ये जो शब्द है, अगर अरे भगवान, अरे भगवान का मतलब है अरिय भगवंतु, भगवंतु या भग्नवंतु। दो शब्द पाली में मिलते हैं, एक है भग, भय आधा गए और पूरा गए भग। भग माने होता है टूटा हुआ, और दूसरा शब्द है भग्न, भग्न माने है टूटना, और भग क्षण का मतलब है टूटा हुआ क्षण, और भग्गानुपसना का मतलब है टूटने की Vipassana करना, भग्गानुपसना। और इसी भग से, इसी भंग से जो लोग तोड़ते हैं उनको भंगी बोलते हैं, और जो महिलाएं तोड़ती हैं उनको भंगर, भग्गन बोलते हैं या भंगन बोलते हैं। ये पुराने शब्द हैं। और बुद्ध ने अगर भंगानुपसना सिखाई है तो इसका मतलब है कि वो वो किसी चीज को तोड़ रहे हैं, भग्न कर रहे हैं, भग्न कर रहे हैं या भग्ग कर रहे हैं। और जो तोड़ता है किसी चीज को, यानी भग्ग करता है या भग्न करता है, उसके पीछे पाली में एक शब्द लगाते हैं वंतु, या महिला के लिए लगाते हैं व-, वती या वंती। इसलिए हमारी म-, महिलाओं के नाम मायावंती, सोमवंती, सोमवती, देववती ये मिलते हैं। और जो हमारे लोग हैं जो वो काम करते हैं तो उनको कहते हैं बलवंतु, या, अ, जैसे कहा भगवंतु तोड़ने वाला, या करवंतु करने वाला।
तो ये जो वंतु शब्द लगता है ये मेल के लिए है और वती शब्द है, वंती शब्द है वो फीमेल के लिए है, यानी करने वाला। तो पूरे बुद्ध से पहले तक कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं था पूरे भारत में जिसने अपने जीते जी अपने रागों को भग्ग किया हो, यानी कि जिनको तोड़ा हो या भग्न किया हो, या जो देश होते हैं शरीर के अंदर, मन के अंदर, उनको तोड़ा हो या उनको भग्न किया हो, भग्ग किया हो या भग्न किया हो, दोनों शब्द एक हैं। या जो मोहमूर्ता है उसको भग्न किया हो या तोड़ा हो। तो पहला ऐसा व्यक्ति जीवित, क्योंकि मरने के बाद तो कोई कर ही नहीं सकता, ऐसा व्यक्ति वो सिद्धार्थ गौतम हुए जिन्होंने अपने प्रयासों से, अपने बल से, अपनी तपस्या से, अपनी मेहनत से, अपनी समझ से, अपनी लगन से, अपने जीते जी अपने सारे राग तोड़ दिए, यानी खत्म कर दिए, सारे द्वेष जितने भी थे भग्न कर दिए, तोड़ दिए और सारी मोहमूर्ता तोड़ दी। ऐसे व्यक्ति को वंतु बोलते हैं, वंतु। और जो तोड़ा है वो भग्न, भग्ग है या भग्न है, तो उनको भग्ग वंतु भी बोलते हैं या भग्न वंतु भी बोलते हैं। भगवान जो शब्द है वो उसका बिगड़ा हुआ रूप है जो भग, भगवान बोलते हैं, क्योंकि एक शब्द और भी चलता है जो बोलते हैं भाग। एक तो भग हो गया और भग्न हो गया, ये दो शब्द हो गए। एक भाग शब्द भी है, भाग का मतलब होता है हिस्सा, हिस्सा।
ये एक सेकंड,
हाँ बोलिए,
ये भगवान शब्द आया कहाँ से?
बता तो रहे पाली में भाषा कहाँ से बनती है, आप भाषा कहाँ से सीखते हो, भाषा कहाँ से सीखते हो? किसी चीज को तोड़ने के लिए कोई नाम देना पड़ेगा ना, कोई तोड़ने वाला होगा तो उसका नाम तो रखा जाएगा, तो पहले से ही है। कोई अगर पत्थर तोड़ने वाला है तो उसको शिला तोड़क बोलते हैं, शिला तोड़वंतु बोलते हैं। ये तो शब्द जो भाषा है, भाषा बुद्ध ने तो बनाई नहीं, सिद्धार्थ गौतम तो भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। भाषा तो नेचुरल है, प्राकृतिक रूप से है, और भाषा तो जानवरों की भी होती है, जो ए आ ई उ ऊ, या जो आपकी भैंस रंभाती है या जो आपका घोड़ा हिनहिनाता है, ये उनकी भाषाएं हैं। जो आपका हाथी चिंगारता है, जो शेर दहाड़ता है, वो सिर्फ उतना ही सीख पाए। हम लोगों ने सीख लिए और शब्द बनाने सीख लिए। और दुनिया की जो नेचुरल भाषा है, मैंने वीडियो बना रखी है कि पाली भाषा दुनिया की नेचुरल भाषा है, क्योंकि व्यक्ति ने शब्द बनाने सीखे हैं और नेचुरल जो जिसको वॉवेल बोलते हैं, स्वर बोलते हैं, सरा बोलते हैं पाली के अंदर, वो सभी जानवरों में और मनुष्यों में प्राकृतिक रूप से जीभ से और गले से पैदा हुए हैं। तो भाषाएं नेचुरल बनती हैं और शुरू में एक एक शब्द बनते हैं। भाषा का जो विज्ञान है काफी बड़ा है। तो ये जो बुद्ध ने जो तोड़ा, इसलिए उनको लोगों ने सीखा और सीखने के बाद लोगों ने उनका नाम रखा कि भाई कौन है जिन्होंने अपने राग और द्वेष को भग्न कर दिया है, भग्न कर दिया है, ऐसे वंतु हैं, यानी भग्नवंतु हैं। तो उनको भगवंतु या भग्नवंतु करके बोला जाए। और अकेले वो ही हैं, अकेले वो ही हैं और कोई नहीं है इसके अलावा पूरी दुनिया में, क्योंकि जो ये जो जैन जो लोग थे जिनको जिन बोला जाता था, उनको बोले थे जिन माने जीत लिया, पर वो राग द्वेष को पूरी तरह से भग्न नहीं कर पाए कंप्लीट, इसलिए उनको भग्नवंतु नहीं बोला जाता, महावीर बोला जाता है।
Absolutely right.
महावीर मतलब बहुत बड़े वीर हैं जिन्होंने जीत लिया अपने आप को, पर राग द्वेष मोह माया को जड़ से नहीं खत्म कर पाए वो, इसलिए महावीर बोला जाता है, पर भग्नवंतु अकेले वही हैं। अच्छा, जो भाग शब्द है, भाग शब्द का मतलब हिस्सा होता है कि आपका खेत में कितना भाग है, आपका तरबूज में कितना भाग है, आपके घर की जायदाद में कितना भाग है, हिस्सा है। तो जिसको सौ के सौ भाग मिल जाते हैं उसको कहते हैं सौ भागवती या सौ भागवंती या सौ भाग वाला या सौ भागवंतु। तो हम किसी महिला को जो पूरा हिस्सा मिल जाता है, क्योंकि पहले जो जमीन जायदाद होती थी पुराने समय, समय में, वो महिलाओं की भी भागीदारी पूरी होती थी उसके अंदर, महिला पूरे घर की प्रॉपर्टी में हिस्सेदार होती थी। और ये आज भी चलता है चलन मेघालय के अंदर। मेघालय में जो छोटी सबसे घर की महिला होती है उसको पूरी जायदाद मिलती है। तो उनको कहने पर ये तो बड़ी सौभाग्यवंती है, सौ भाग लेके आई है, यानी सौ के सौ हिस्से लेके आई है, तो सौभाग्यवंती बोलते हैं। तो उनको आशीर्वाद देने लगे कि सौभाग्यवंती हो जा, सौभाग्यवंतु हो जा, ये उससे चलता है। और ये जो भगवा शब्द है, वह जब लग जाता है तो जैसे मितवा है, जितवा है, मितवा मतलब मीत वाला, <clears throat> जितवा वाले जीत, जीत, जीत वाला, ऐसे ही जो भग्न करने वाला था उसको भगवा बोला गया। और वो जो कपड़ा पहनते थे उस कपड़े का नाम उनके नाम पे भगवा पड़ गया, और वो कपड़े का रंग और जो नाम था वो सीधा सीधा भगवा हो गया। तो एक नया कलर का नाम आ गया, एक कलर का नाम आ गया, रंग का नाम आ गया भगवा। ये भगवा सारा वही से बुद्ध से आता है, इसलिए उनको भगवा ही बोलते हैं। और ये जो बाद में भग्नवंतु को और भगवंतु को सरल भाषा में करते करते भगवान कर दिया है, भगवान। और बाद में इस भगवान को बिगाड़ने की कोशिश भी की गई लोगों ने, पर जब ये नहीं बिगड़ा तो इसको उन्होंने अपने कब्जे में लेके और जितने भी अपने जो उन्होंने काल्पनिक चीजें बनाई, क्योंकि भगवान बहुत ज्यादा फेमस हो गया, बुद्ध से भी ज्यादा भगवंतु फेमस हो गया, भगवान फेमस हो गया, इसलिए जो चीज फेमस हो जाती है उस पर तीन तरह से कब्जा किया जाता है। या तो उसमें उसको बिल्कुल नगा दिया जाए, नष्ट कर दिया जाए, दबा दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, या उसमें कुछ मिक्स करके उसको टेढ़ा मेढ़ा कर दिया जाए, और या उसको अपना के अपना बोल दिया जाए कि भाई ये तो है ही हमारा। इस तरह से कब्जा होता है। तो भगवान बुद्ध को ही बोला जाता है। और भगवान का मतलब वो नहीं है जो चमत्कारिक जो पश्चिम के अंदर गॉड बोला जाता है, गॉड कोई शब्द नहीं है। अब आप कोई सा भी शब्द उठा लो, मैं सबका आपको जवाब दे दूंगा, क्योंकि यहाँ बहुत सारे शब्द चलते हैं जिनको गॉड और भगवान से संबंधित माना जाता है। जैसे ईश्वर चलता है,
नहीं सर सर ये एक मतलब एक मिनट जो है भंग और, और भाग ये दो शब्द का जरा विश्लेषण बताइए सर।
भंग और
भाग भाग आपने कहा ना भाग होता है सौभाग्यवती और भंग
हाँ भाग माने, भाग माने हिस्सा होता है, हिस्सा।
अच्छा और अभंग दो शब्द हैं।
हाँ, भंग माने भंग, भंग और भंग माने होता है टूटना, कोई चीज का टूटने को कहते हैं भंग हो गई।
तो जी।
तो भंग, भंग खण भी बोला जाता है, जो, जो क्षण टूट जाता है भंग खण बोला जाता है।
अच्छा अच्छा।
और भंगानु, जो भंगानु Vipassana है वो बड़ी फेमस रही है बुद्ध की, जिसमें शरीर को तोड़ना विखंडित करना सिखाया जाता है, उसको भंगानु Vipassana बोलते हैं।
हाँ।
दुखों को कैसे तोड़ा जाता है वो भंगानु Vipassana होती है। वो शब्द है पाली के अंदर।
हाँ, अच्छा।
और आप कोई सा भी शब्द उठा लो जो आपको परेशान करता है, जैसे ईश्वर है, ईश्वर भी पाली का शब्द है पर शय नहीं होता पाली के अंदर, तो इसी वर है। इसी माने होता है वो लोग जो पूरे दिन अन्वेषण करते हैं, गन्वेषण करते हैं, यानी खोजबीन करते हैं, जिनको आज के समय आप वैज्ञानिक बोलते हो।
हम्म,
क्या खोजबीन करते हैं वो? वो ये खोजबीन करते हैं, कुछ तो आयुर्वेद का खोजबीन करते हैं, जैसे वो बैठे हुए हैं Vipassana साधना में और उन्होंने मिर्च खाई, मिर्च खाने के बाद वो देखते हैं कि शरीर पे इसका कैसा प्रभाव पड़ा, फिर वो उस पर दबाने के लिए पानी पी के देखते हैं कैसा प्रभाव पड़ा। तो वो अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, हवा का कैसे एक्सपेरिमेंट है, मौसम कैसे करता है, दही कैसे काम करती है, रात को दही खाएंगे तो क्या होता है, सुबह खाएंगे तो क्या होता है, अगर तीन चार दिन नहीं सोएंगे तो शरीर पर क्या प्रभाव आता है।
हम्म,
वो शरीर का अन्वेषण गन्वेषण करते रहते हैं, खोज करते रहते हैं। कोई फूल पत्तियों की करता रहता है, तो अलग अलग तरह के इसी हुए हैं, कोई तारे की करता रहता है। ये सब आज के समय के वैज्ञानिक कह सकते हैं। बुद्ध भी इसी हैं, इसी का मतलब उन्होंने जो दुनिया में खोज की है मन की और मस्तिष्क की, तो वो भी इसी है। और वर माने होता है श्रेष्ठ, जैसे आप कहते हैं स्वयं वर, या जो हम जो कहते हैं भाई स्वयं का वर ढूंढो कौन है जो सबसे अच्छा है, तो वर माने होता है जैसे हम ये कहते हैं मान्यवर, यानी जो सबसे अच्छा माना हुआ है तो मान्यवर हो गया।
हम्म,
जानवर यानी जिसमें सबसे ज्यादा जान है उसको जानवर कह दिया। तो वर माने होता है श्रेष्ठ और अच्छा। तो इसी वर का मतलब है कि वैज्ञानिकों में सबसे श्रेष्ठ, और वो भी बुद्ध ही है, क्योंकि अब तक में दुनिया में जितने भी वैज्ञानिक हुए हैं उस समय के हिसाब से और आज के हिसाब से भी, उनमें भी सबसे श्रेष्ठ बुद्ध ही है। बुद्ध को अभी तक कोई नहीं बीट कर पाया, कोई भी नहीं बीट कर पाया, क्योंकि वो जो उन्होंने बताया है वो सब लोग सीखते हैं, वो किताबों में है।
हम्म,
और आप कोई सा भी शब्द अगर उठा लोगे तो जैसे शब्द आता है पभु, प्रभु का उन्होंने प्रभु कर दिया, तो पभु का मतलब होता है मालिक, यानी कोई किसी चीज का जो ऑनर होता है उसको कहते हैं पभु। भू माने होता है जमीन और पे माने होती है पूरी, यानी पूरी जमीन। तो पभु का मतलब होता है पूरी जमीन का स्वामी, और इसको बाद में संस्कृत करके प्रभु कर दिया। तो नाम तो था जमीन के मालिक का, पूरी जमीन के मालिक का, प्रभु को जोड़ दिया कहीं और से। आप कोई भी शब्द उठा लो, सारे शब्द उर्दू के और अरबी के और अंग्रेजी के जो वहां से यूरोप से आए हैं उनके अर्थ नहीं मिलते, क्योंकि तब तक ना भारत में उर्दू थी और हिंदी तो खैर पाली ही है। पाली को पाली में ही उर्दू, अंग्रेजी और ये फ्रेंच, ये कुछ शब्द मिला के इसको जो बोला जाता है, हम दरअसल पाली ही बोलते हैं। अस्सी परसेंट पाली है और इसमें बीस परसेंट इसको संस्कृत करके मिक्स करके रखा जाता है।
अगर किसी शब्द में देखो, हमारे यहाँ सिर्फ एक स चलता है जो ये स वाला है। अगर आपने शब्द ठीक करना हो तो श षटकोण वाला श और सलजम वाले श को खत्म करके ये वाला स लगा दो, आपको पाली के पूरे शब्द दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। हमारे यहाँ आधा रह नहीं होता, ना ऊपर वाला आधा रह होता है, ना साइड वाला आधा रह होता है, ना नीचे वाला होता है, ना घुमाने वाला होता है। कोई आधा रह हमारे यहाँ नहीं होता। हमारे यहाँ दो शब्द चलते थे, एक आधा शब्द और एक जैसे कम है के आधा मैं और मैं कम चलता था हमारे यहाँ, कम को कर्म कर दिया। धम्म चलता था, धय आधा मैं, मैं तो उसको धर्म कर दिया। हमारे यहाँ वर्ण चलता था, वह आधा ड़े पूरा ड़े, तो वर्ण होता था तो वर्ण को वर्ण कर दिया। वर्ण माने रंग होता है, वहां उन्होंने रंग भेद पे वर्ण कर दिया। तो ये सारे शब्द जो डबल डबल चलते हैं हमारे यहाँ, उनको आधे रे में बदल दिया। कुछों को जैसे पटिपदा है या पटी जो प्रति वाले शब्द है उनको पटी को प्रति कर दिया। ये बहुत सरल सरल है, अगर आप पाली सीखोगे ज्यादा नहीं, दस बारह दिन में पाली आ जाती है। अरे धीरे धीरे समझ में आ जाती है कि ये क्या है क्या नहीं है। मैं भी ऐसे ही सीखा, दस दिन का एक छोटा सा मैंने कोर्स किया था, वो भी कोई खास नहीं था, पर मैं लगा रहा लगा रहा तो मुझे बहुत जल्दी समझ में आ गया कि अरे ये तो हिंदी से भी ज्यादा सरल है, क्योंकि हिंदी तो फिर भी टफ है पर ये बहुत ज्यादा सरल है। आप दस बीस किताब पाली की जो मिले वो पकड़ लाओ, कुछ जो डिक्शनरी वगैरह है वो खरीद लाओ, उनको देखना शुरू करो, आपको सब धीरे धीरे करके सब समझ में आ जाएगा क्या है क्या नहीं है। इसलिए सारे शब्द जितने भी भ्रमित किए हुए हैं और वो सब पाली में मिल जाते हैं, उनके शब्द के अर्थ बड़े सरल हैं। ये सब मिला के तोड़ के मोड़ के दिए हुए मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं छोटी छोटी जो शब्दों के ऊपर हैं, और कुछ रह गए अभी इस काम में लग गए इसलिए वो वीडियो रुक गई हैं, वो सब बनी पड़ी हैं, वो रिलीज हो जाएंगी तो पता चल जाएगा। उसमें कुछ नहीं है, आप एक बार शुरू करो, आप पाली के हेडमास्टर बन जाओगे, क्योंकि आप तो पैदाइशी पाली के हेडमास्टर हो। पाली तो शुरू ही आपने की है, ये हिंदी भी पाली है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और कोई सवाल सर?
सुंदर सर, बहुत सुंदर। साधु साधु।
बहुत बहुत सुंदर।
साधु साधु साधु।
सर साधुवाद। सर मेरा एक क्वेश्चन है सर।
हाँ पूछिए बॉस सर।
ये सर इन्होंने जो क्वेश्चन किया था उन्होंने ये कहा कि भगवान शब्द कहीं भी नहीं मिलता, जो हमारे बुकें हैं, जबकि हमने तो भगवान पढ़ा है।
नहीं नहीं, वो ठीक कह रहे हैं, दरअसल भगवान नहीं मिलता क्योंकि भग्नवंतु मिलेगा या भगवंतु मिलेगा, भगवान सब तो बाद में बना है। जैसे जो पाली है उसको मॉडि-, मॉडिफाई करके, चेंज करके, संस्कृत करके, संस्कृत में बदल के पेश किया गया है, तो इसका संस्कृताइजेशन हो गया है, इसका मॉडिफिकेशन हो गया है, बदलाव हो गया है इसके अंदर। तो अब की लो-, अब की भाषा में, आपकी किताबों में मिलेगा जो बाद में छपी है, जो पहले है उसमें भगवान शब्द नहीं मिलेगा कहीं।
जी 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 सर मेरा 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 यही कहना था सर, मैं ये कह रहा हूँ जैसे समय काल परिस्थितियों के अनुसार जब शब्द बदल चुका है तो जिसको हम भग्न या भवन भगंतु कहते थे वही उसी का अर्थ भगवान है।
वो ठीक कह रहे हैं।
इस समय।
हाँ उसी का है। दूसरा एक चीज और भी है, एक बात आप ध्यान रखें, देखो हमारे जो जितने भी लोग जो पढ़ा रहे हैं और सिखा रहे हैं ना, उनके पढ़ाने सिखाने में एक दिक्कत आ रही है।
जी। जी सर।
अभी तक जितने भी लोग ने हमें सिखाने पढ़ाने आए ना, वो हार्डकोर हो गए हैं। हार्डकोर का मतलब है कि वो सीधे सीधे डिनाई कर देते हैं, मना कर देते हैं। वो ये कहते हैं नहीं नहीं ये भगवान हमारा शब्द नहीं, इसको भगाओ यहाँ से, हमारा कोई लेन देन नहीं भगवान से।
जी। जी जी जी।
और उससे क्या होता है कि क्योंकि तीन तरह से आप चीजों को समझ सकते हैं। एक उसको पूरी तरह से हटा के, जो हटा सकते हैं वो हटा दें कि भाई हमें तो इस्तेमाल नहीं करना है, हम तो भगवंतु करेंगे या भगवंतु करेंगे। दूसरे ये कि मिक्स करके समझ ले कि हाँ भाई ये भगवान शब्द हमारा ही है, भगवंतु भी और भगवंतु भी यही है। और तीसरा है जो उसको पूरी तरह से अपना लें कि भैया हमारा ही भगवान है, हमारा ही बुद्ध है, पहले भगवंतु वगैरह बोलते थे, तो अपना लो या उसको मिक्स कर लो।
हम्म।
पर कुछ लोग जो उसको सीधे मना कर देते हैं, उससे क्या होता है कि हार्ड को लोग बहुत कम होते हैं किसी समुदाय में ना, उनसे काम खराब ज्यादा होता है, बनता कम है।
जी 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 सर।
आप अगर देखोगे तो हमारे जितने बुद्ध विहार और जितने भी हमारी बुद्ध की स्टैचू हैं, उन लोगों ने क्या किया, उनको कपड़ा ढक के, चेहरा ढक के, उस पर लाल रंग लगा के, पोत के, आंखें उल्टी सीधी बना बुनू के पता नहीं क्या क्या बना दिया।
हम्म, सही बात।
कुछ कुछ उन्होंने तोड़ दी, तो कुछ को तो उन्होंने डिनाई कर दिया, जो तोड़ के उन्होंने दबा दी और हटा दी। जिसको वो तोड़ नहीं पाए, जिनकी मान्यता ज्यादा थी, उनको उन्होंने बदल दिया। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने बुद्ध को अडॉप्ट कर लिया। जो महाबोधि सोसाइटी में जो करोड़ों रुपया आता है और जो लोग लेके आते हैं, वो डॉक्टर अंबेडकर को नहीं मानते, वो बुद्ध को नहीं मानते, पर उन्होंने उसको अडॉप्ट करके ब्रह्मा वो विष्णु बना दिया और विष्णु बना के काम चला रहे हैं वो पूरी दुनिया में। तो तीन तरह से उन्होंने खत्म किया है, एक तोड़कर, एक मिक्स कर कर और एक उसको अपना कर। पर हमारे लोग क्या कर रहे हैं, हमारे लोग सीधे सीधे डिनाई कर देते हैं कि नहीं नहीं हमारा नहीं है। अरे भाई आप ना कल्चर को देखो, कैसे कल्चर जाती है वैसी कल्चर आती है। अब ऐसे लोग भी हैं जो भगवान बुद्ध कहेंगे कहेंगे तो आप क्या उनको घर से बाहर निकाल दोगे कि भाई हम तो भगवान को डिनाई करते हैं, अब इतने सारे लोग भगवान बुद्ध बोलते हैं और वो हमारे अपने लोग हैं, तो क्या घर से बाहर निकाल दें? और बहुत से लोग ऐसे हैं जो समझदार हैं, जो समझ गए हैं, तो क्या उनको घर से बाहर निकाल दें? क्या उन्हीं लोगों को घर में रखें जो सीधे सीधे ये कहते हैं कि जी भगवान सब तो, तो बेकार है, हम तो मानते नहीं, और जो नहीं मानते भाग जाओ यहाँ से। तो ऐसे नहीं वो, वो होती मूवमेंट होती। आपको तीनों लोगों को ही एक साथ बैठ के बात करनी पड़ेगी। और ये सारे समण हमारे हैं, इसलिए ये जो समण शब्द है ये बहुत जबरदस्त शब्द है। जैसे जैसे आप इसका प्रचलन करते जाएंगे, जैसे जैसे इसका आप अभ्यास करते जाएंगे, जैसे जैसे आप समझते जाएंगे, जैसे जैसे समझाते जाएंगे, आपको कुछ और करनी जरूरत नहीं पड़ेगी। उसमें तोड़ने वाले भी, मिक्स करने वाले भी, सारे लोग जितने भी हैं वो सब आते चले जाएंगे।
सर सर मैंने सत्येंद्र मोहन बोल रहा हूँ मुरादाबाद से।
जी
मुझे सर ये बताया गया है भगवान शब्द का को एक उपाधि के रूप में है कि मतलब जिसने राग को जीत लिया, द्वेष को जीत लिया, मोह को जीत लिया, वो भगवान। भग रागो भग दोषा भग मोहा सो भगवान सो भगवान।
हाँ, तो वो आप भी, आप भी बन सकते हैं सर। ये काम अगर आज रात को आप कर लें तो सुबह से हम आपको भी भगवान करना शुरू करते हैं। करो ये काम करना मुश्किल है।
<laughs> नहीं, ये इस तरह से मतलब अभी तक जो मेरे अभी तक जो मुझे एक्सपीरियंस रहा है।
<laughs> आप ठीक कह रहे हो, बिल्कुल आप ठीक है, उपाधि
ये ये अब अभी तो यही तो बताया आपने, सुना नहीं?
मैंने
बात ही है सर, ये तो बिल्कुल ठीक।
सर, सर ने यही तो बताया अभी, सुधीर सर ने।
नहीं तो मैं उसका, मैं उसको डिनाई नहीं कर रहा हूँ, मैं समर्थन कर रहा हूँ।
नहीं, हम तो तैयार बैठे, कोई आवे तो सही एक काम करके।
<laughs>
हम तो भगवान उसे भी कहते हैं, भगवान बुद्ध ने कब मना किया है कि, और फिर भ-, भगवान बुद्ध ने कभी नहीं ये कहा कि आप मेरे को भगवंतु कहो। वो तो लोग उनको भंते कहते थे, सारे भंते कहते थे, पर बाद में उनके हजार, एक हजार आठ जो नाम है वो बुद्ध के ही हैं और किसी के नहीं है, और सारे गुण पे हैं। मैंने इसको पाली पढ़ा, मेरा दिमाग खराब हो गया, इतने सारे नाम है बुद्ध के, इतने सारे नाम है कि याद करते करते भारी पड़ जाते हैं, बहुत नाम है। और ये सारे नाम बाद में लोगों ने इनको कब्जा कर लिया, वो अपने अपने नाम पे आने लगे। जी
जो भगवान बुद्ध से पहले 27 बुद्धों का जिक्र आता है,
जी
तो अगर वो भगवंतु नहीं हुए तो वो बुद्ध कैसे बने? आपने अभी कहा ना कि भगवान, भगवान बुद्ध से पहले कोई भगवंतु नहीं हुआ।
नहीं, मैं जो बुद्ध हैं वो तो भगवान तो होते ही हैं। देखो 27 बौद्धों की जो कहानी है वो किताबों में मिलती है, बड़ी छोटी सी मिलती है, कुछ बहुत लंबी चौड़ी तो मिलती नहीं है। उनके नाम बता रखे हैं, उनकी पत्नियों के नाम बता रखे हैं, पर और कुछ नहीं मिलता। और इतिहास जो आरंभ होता है वो बुद्ध से आरंभ होता है, गौतम बुद्ध से आरंभ होता है।
गाड़ी आ गई।
गौतम बुद्ध से जो पहले जो भी चीजें हैं वो इतिहास के दर्ज नहीं है। जो हमारे इसी वरों के लिखे हुए वेद थे वो बाद में मिक्स हो गए। तो 27 बौद्धों के बारे में मैं तो सिर्फ इतना ही कहता हूँ कि भाई किताब में लिखा हुआ है, जिनको मानना है मानो, जिनको नहीं मानना है नहीं मानो, पर मैं उसके बारे में कुछ नहीं बता सकता, क्योंकि 27 बौद्धों की जो शिक्षा है, गौतम बुद्ध तो ये कहते हैं कि भाई जो, जो शिक्षा पहले से चली आ रही है वही मैं दे रहा हूँ, ये तो बात सच है क्योंकि वो, वो सनातन है।
हाँ जी,
पर 27 ही बौद्ध होंगे और 28 नहीं है और 29 नहीं है, 30 नहीं है और 40 नहीं है, 50 नहीं है, इसके बारे में मैं कभी मतलब अच्छे तरीके से नहीं बता सकता, क्योंकि पढ़ी पढ़ाई बात है, उसको बताने में कोई फायदा नहीं है। तो मैं उसमें इतना ही कहूंगा कि जो किताब में आपने पढ़ा है वही किताब में मैंने पढ़ा है, उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता सर।
राइट सर, thank you.
ठीक है सर, बहुत अच्छा सर। अब नया कोई साथी?
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी copyright free हैं। आप अपने facebook पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.